Good evening everyone. आज हम देखेंगे chapter 8 narcotic analgesics. तो फर्स्ट हम देख लेते हैं what is pain. It is difficult to define pain mainly because it can not be measured objectively and it can be felt by person. Broadly it can be describe as a unpleasant sensation. तो पेन को वैसा देखा जाए तो हम डिफाइन नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास कोई ऐसा ऑब्जेक्ट नहीं है कि जो मेजर कर सके सिवियरिटी ऑफ पेन कि भाई ये एक्यूट है या क्रोनिक है। इसलिए पेन को हम सिर्फ फील कर सकते हैं और इसको अगर हम डिस्क्राइब करें तो ये एक अनप्लीजेंट सेंसेशन है जो कि हमें नहीं चाहिए। This unpleasant sensation further produce the reaction evoked by a this sensation, इसको बोलेंगे हम साइकोलॉजिकल इफेक्ट। तो जब भी हमें ये अनप्लीजेंट सेंसेशन होता है तो इसके वजह से हमारा रिएक्शन इवोक होता है बाय this sensation, जिसे बोलते हैं हम साइकोलॉजिकल इफेक्ट। तो साइकोलॉजिकल इफेक्ट इससे जनरेट होता है जिसके वजह से हमें अनईजीनेस फीलिंग आती है। क्लिनिकली पेन में भी classified into three classes. First one is acute, then chronic and finally psychogenic pain. तो अब ये तीनों पेन क्या होते हैं ये हम देखते हैं। क्लिनिकली पेन को तीन क्लास में डिफाइन करते हैं, एक तो एक्यूट, फिर chronic and then psychogenic pain. Acute pain is temporary, severe and quick onset. तो एक्यूट पेन जो होता है ये टेम्पररी होता है बट सीवियर होता है और क्विकली इसका ऑनसेट होता है। जितना क्विक ऑनसेट होता है उतना जल्दी ये चले भी जाता है। उसके बाद आते हैं हम क्रोनिक पेन पे। क्रोनिक पेन जो है ये परसिस्टेंट रहता है, डल रहता है एंड हैज ग्रेजुअल ऑनसेट। तो जैसा कि आपका कोई बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया जिसमें फ्रैक्चर्स हो गए और फ्रैक्चर का जो भी पेन है या फिर कोई परमानेंट आपको कोई चीज़ लग गया है, तो ये चीज़ कोई कोई सीज़न में आपका पेन क्या होता है, रिपीटेडली वही जगह पे आना चालू हो जाता है, ठीक है। और ये परसिस्टेंट रहता है, डल रहता है और इसका ऑनसेट ग्रेजुअल रहता है। जैसा कि आपने बहुत सा देखा होगा आर्थराइटिस में हो गया, आर्थराइटिस में जैसा ही सर्दी आता है तो उनको पेन होना चालू हो जाता है, तो वही चीज़ क्रोनिक पेन में आपका आता है।
अब साइकोजेनिक पेन क्या है? Psychogenic pain has no anatomical और फिजियोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन। तो इसका एनाटॉमिकल और फिजियोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन नहीं है and is a psychogenic condition. अब ये साइकोजेनिक कंडीशन क्या है? जो हमारा ब्रेन है, ब्रेन अगर डिप्रेस हो जाए या फिर कोई स्ट्रेस कंडीशन में चला जाता है तो अल्टीमेटली हमारा बॉडी उसको रिस्पॉन्स करता है और हमारे वेरियस बॉडी पार्ट्स में आपको पेन फील होता है। Specially in your head, head में आपको साइकोजेनिक पेन जब होता है तब हेड आपका ज़्यादा दर्द देने लगता है। तो ये बात हो गई आपकी पेन की। अब हम आते हैं what are analgesics. Analgesics are the drugs which relieve or suppress the sensation of pain by acting on central nervous system but without producing any degree of loss of consciousness. तो एनाल्जेसिक ऐसे ड्रग्स होते हैं जो कि आपके पेन के सेंसेशन को एक तो रिलीफ देते हैं या फिर सप्रेस करते हैं by acting on central nervous system, जो कि हम देख चुके हैं brain and spinal cord, but without producing any degree of loss of consciousness. तो इसमें जो आपका कॉन्शियसनेस जो होता है ये लॉस नहीं होता है, आप टोटली अवेयर होते हो और एनाल्जेसिक सिर्फ आपके पेन को कम करने का काम करता है। अब एनाल्जेसिक भी दो टाइप के होते हैं। First one is your narcotic analgesic, जो कि हैबिट फॉर्मिंग और हैबिट करने वाला एनाल्जेसिक आप बोल सकते हैं, जो कि अगर आप रिपीटेडली लेते हैं तो उसका आपको हैबिट लग जाता है, आप उस पर डिपेंड होने लग जाते हो। तो वही चीज हम आज हमारे चैप्टर में देखेंगे NARCOTIC ANALGESICS में। और सेकंड होता है नॉन NARCOTIC ANALGESICS, जिसे हम non steroidal anti inflammatory drugs भी बोलते हैं। मीन्स ये एक तो इन्फ्लामेशन भी कम करता है एज वेल एज पेन को भी रिड्यूस करने का काम करता है। तो ये हम नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर 9 में देखेंगे। आज हमारा टॉपिक रहेगा NARCOTIC ANALGESIC, तो आज हम सिर्फ NARCOTIC ANALGESIC को डिस्कस करेंगे। अब हम देखते हैं mainly classification of NARCOTIC ANALGESICS। तो ये है चार्ट NARCOTIC ANALGESIC के क्लासिफिकेशन का, जिसमें फर्स्ट वन आते हैं नेचुरल ओपियम अल्कलॉइड्स, उसके बाद आते हैं semi synthetic derivative of opium alkaloid, और फाइनली आते हैं सिंथेटिक मॉर्फिन सब्स्टिट्यूट। तो नेचुरल ओपियम अल्कलॉइड्स के एग्जांपल है मॉर्फिन और codeine. Semi synthetic derivative of opium alkaloid का एग्जांपल है हीरोइन, ये दो एनओ है, इसका आपको तो फेमस एग्जांपल है, आपको पता है। सिंथेटिक मॉर्फिन सब्स्टिट्यूट में आते हैं पिथिडिन एंड मिथाडोन। तो ये है चार्ट आपका नारकोटिक एनाल्जेसिक का। तो ये तीन टाइप के मोस्टली होते हैं। अब as important point of view narcotic analgesics में एक ही जो ड्रग है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि बेसिक ड्रग है आपका मॉर्फिन। ठीक है, तो मॉर्फिन हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसके अलावा बाकी भी ड्रग डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट मोस्टली जो क्वेश्चनिंग होता है मॉर्फिन पे होता है, तो मॉर्फिन का डिटेल डिस्कशन इस चैप्टर में रहेगा। तो natural opium alkaloids, opium content two distinct type of alkaloids. तो दो टाइप के अल्कलॉइड्स, ये फार्माकोग्नोसी में टर्मिनोलॉजी आपने पढ़ी होगी अल्कलॉइड्स। तो ये जो अल्कलॉइड्स जो है ये दो टाइप के होते हैं ओपियम्स में। एक होता है फिनांथ्रीन ग्रुप्स ऑफ अल्कलॉइड्स, जिसमें आपका मॉर्फिन और कोडिन आता है, और दूसरा होता है आपका benzyl isoquinoline group of alkaloids. तो अल्कलॉइड्स जो होते हैं दो टाइप के आपके ओपियम में होते हैं, जिसमें फिनांथ्रीन में फिनांथ्रीन ग्रुप ऑफ अल्कलॉइड जैसा कि मॉर्फिन, कोडिन, और benzyl isoquinoline group of alkaloid जिसमें पैपावेरिन और नॉस्केपिन होते हैं। तो ये स्ट्रक्चर है फिनांथ्रीन ग्रुप का, जिसमें आपको फिनांथ्रीन ग्रुप में तीन बेंजीन रिंग एक में के साथ ज्वाइन हुई दिखेंगी। इसके अलावा अदर ग्रुप्स होते हैं। अगर आप मेडिसिनल केमिस्ट्री देखेंगे बी फॉर्म में तो वहाँ पे बताया जाता है कि भाई कौन से ग्रुप्स पे कौन सा ग्रुप होता है जिसके वजह से इसका एक्टिविटी बढ़ता है, ये फिनांथ्रीन ग्रुप का, और ये और पोटेंट होने लगता है। तो इसका डिस्कशन हम नहीं करेंगे, इसका डिस्कशन हम फिर कभी करेंगे। दूसरा आता है बेंजाइल आइसोक्विनोलिन ग्रुप, जिसमें पापावेरिन और नॉस्केपिन आता है। तो ये है बेंजाइल आइसोक्विनोलिन ग्रुप जिसमें पापावेरिन और नॉस्केपिन आता है। Depending upon functional group papaverine और नॉस्केपिन नाम ये दिए हुए हैं।
इसके बाद आते हैं हमारा जो नेचुरल ओपियम अल्कोलॉइड है जो कि है मॉर्फिन, इसके पार्ट पे। तो फर्स्ट हम देखते हैं इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शन कि मॉर्फिन कहाँ कहाँ पे एक्ट करता है। तो फर्स्ट इसका मेन एक्शन है C S, C N S depressant action. तो ये सी एन एस को डिप्रेस करने का काम करता है। मॉर्फिन का एक चीज ध्यान में रखिए कि ये मोस्टली मेडुला ऑब्लिंगाटा पे एक्ट करने वाला ड्रग है। तो मेडुला ऑब्लिंगाटा में जितने भी सेंटर होंगे वो सेंटर को डिप्रेस करने का काम हमारा मॉर्फिन करता है और अल्टीमेटली हमको एनाल्जेसिक इफेक्ट देने का काम करता है। Morphine by its depressant action on CNS abolishes all type of severe pain. तो मैंने क्या बोला है कि भाई हमारा ये जो मॉर्फिन ड्रग है और ये NARCOTIC ANALGESICS है, ये मोस्टली जो है सीएनएस पे एक्ट होते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे एक्ट होते हैं। तो मॉर्फिन ये क्या करता है, डिप्रेसेंट एक्शन दिखाता है आपके सीएनएस पे, जिसके वजह से all type of severe pain जो है वो एबॉलिश मीन्स खत्म कर देता है, ठीक है, without affecting other sensation such as touch, hearing etcetera. तो जो हमारा टच है, हियरिंग है, हम सुन सकते हैं, हम टच फील कर सकते हैं, मीन्स हम टोटली कॉन्शियस रहते हैं। तो मॉर्फिन जो है ये सिंपली सीएनएस के कुछ पर्टिकुलर पार्ट को डिप्रेस करता है, जिसके वजह से हमें सीवियर पेन में आराम मिलता है, ठीक है। It relieves mainly dull constant pain rather than sharp and intermittent pain. तो जो डल और कांस्टेंट पेन जो होते हैं उसमें ये ज्यादा काम करता है rather than sharp and intermittent pain में। It is most effective in visceral pain. तो हमारा विसरा जो है, विसरल ऑर्गन्स जो है, वहां पे अगर पेन होता है, ठीक है, विसरल ऑर्गन्स में आपका लीवर हो गया, स्टमक हो गया, ये जो है चीजें हैं, यहाँ पे जो पेन होता है इसमें मोस्टली इफेक्टिव आपका मॉर्फिन ड्रग होता है। The analgesic action of morphine is mainly due to abolition of psychic reaction to pain. तो मेन मॉर्फिन जो है ये क्या करता है, एनाल्जेसिक इफेक्ट कहाँ पे देता है, साइकिक रिएक्शन को एबॉलिश करके। अब ये साइकिक रिएक्शन कहाँ होती है, अल्टीमेटली आपके ब्रेन में होती है, ब्रेन के पार्ट्स में होती है। तो ये मॉर्फिन क्या करता है कि वो साइकिक रिएक्शन को ही एबॉलिश कर देता है कि जो हमें पेन हो रहा है जिसके वजह से रिफ्लेक्स करके हम उसको रिएक्ट करते हैं, वो रिएक्शन को ही कूल डाउन कर देता है, जिसके वजह से हमें कितना भी पेन रहे तो भी हमें आराम पड़ता है। In thalamus morphine raises the pain threshold and thus impairs the perception of pain. तो जो थैलेमस होता है हमारे बॉडी में और ब्रेन में जो थैलेमस होता है, थैलेमस में जो पेन का जो थ्रेशोल्ड है उसे मॉर्फिन बढ़ा देता है। अब ये बढ़ा देता है मींस अल्टीमेटली थैलेमस पे एक्ट करके जो पेन का जो थ्रेशोल्ड है उसको बढ़ा देना मींस थ्रेशोल्ड आप समझते हैं कि भाई एक लेवल होती है, एक आपकी अलर्ट लेवल बोल सकते हैं आप, तो वो अलर्ट लेवल को बढ़ा देता है कि भाई ये लेवल पे अगर पेन आ गया थैलेमस उस पे रिएक्ट करता है और थैलेमस रिएक्ट करने की वजह से हमें दूसरे साइकिक रिएक्शन मिलती है। जैसा कि आप बहुत दर्द में हो गए, आपको मीन्स चिड़चिड़ापन हो जाएगा, या फिर जो भी आप पेन में जो आपको फीलिंग्स आता है वो होता है। बट जब हम मॉर्फिन एज ए ट्रीटमेंट लेते हैं तो ये क्या करता है, थैलेमस का जो पेन थ्रेशोल्ड है उसको बढ़ा देता है, जिसके वजह से हमें जो पेन है वो थोड़ा ज़्यादा भी रहा तो भी उतना उसका इफेक्ट हमको हमारे बॉडी पे होता नहीं है when you are treating with morphine as a treatment. ठीक है, तो जिसके वजह से हमारा जो पेन का परसेप्शन है वो कम हो जाता है या फिर एबॉलिश हो जाता है। The hypnotic action of morphine to some extent contribute in raising pain threshold. जो मॉर्फिन का एक हिप्नोटिक एक्शन भी होता है, मीन्स आपको यूफेरेटिक कंडीशन में लेके जाता है मॉर्फिन, आप अलग ही फीलिंग में चले जाते हैं कि भाई मैं बहुत रिलैक्स हूँ, मुझे कोई टेंशन नहीं है, ऐसा ही कुछ होता है हिप्नोटिक एक्शन मीन्स। तो यूफोरेटिक कंडीशन में चले जाते हैं मॉर्फिन जब आप लेते हैं तो अल्टीमेटली सीएनएस में वो कुछ सेंटर में जाके आपको हिप्नोटिक एक्शन भी प्रोड्यूस करता है, जिसके वजह से भी आपका पेन थ्रेशोल्ड बढ़ जाता है और अल्टीमेटली सीएनएस एबॉलिश करता है आपके ऑल टाइप के, सॉरी मॉर्फिन एबॉलिश करता है आपके ऑल टाइप के severe pain by acting on CNS. Morphine depresses respiratory center in medulla oblongata, result in pulmonary ventilation. तो मॉर्फिन जो है, मॉर्फिन डिप्रेस करता है रेस्पिरेटरी सेंटर जो कि मेडुला ऑब्लंगाटा में होता है। तो अगर रेस्पिरेटरी सेंटर डिप्रेस होता है तो आपको वेंटिलेशन की ज़रूरत होती है, स्पेशली पल्मोनरी वेंटिलेशन की ज़रूरत होती है। तो मॉर्फिन की ट्रीटमेंट हम जब भी लेते हैं तो हमें पल्मोनरी वेंटिलेशन देना पड़ता है due to this reason, because respiratory centre अगर डिप्रे डिप्रेशन में चला गया और अगर मॉर्फिन का डोज कम ज़्यादा हो गया तो ultimately respiratory respiratory tract arrest हो सकता है, जिसके वजह से आपका डेथ या कोमा में भी आप जा सकते हैं। तो ड्यूरिंग ट्रीटमेंट ऑफ मॉर्फिन आपको पल्मोनरी वेंटिलेशन का जरूरत पड़ता है। It also depresses a center regulating cough reflex in medulla and thus act as a antitussive. तो एंटीट्यूसिव ये मॉर्फिन जो है एक्ट करता है as a antitussive agent by depressing center regulating cough reflexes in medulla. तो मेडुला ऑब्लंगाटा में जो कफ रिफ्लेक्स रेगुलेट करने वाला जो सेंटर होता है उसको भी डिप्रेस करता है हमारा मॉर्फिन, इसलिए इसको आप एंटीट्यूसिव करके भी यूज कर सकते हैं। जो कि ड्रग यूज होता है मोस्टली आपके ड्राई कफ में, तो इसको आप यूज कर सकते हैं एज ए एंटीट्यूसिव एजेंट, ठीक है। इट डिप्रेसेस वोमिटिंग सेंटर, तो वोमिटिंग सेंटर को भी डिप्रेस करता है, तो इसके वजह से वोमिट करना भी डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। तो वोमिटिंग सेंटर जो होता है मेडुला में, अगर वो डिप्रेस हो गया है तो हमें वोमिटिंग भी नहीं होती है। इसके बाद it depresses the heat regulating center in hypothalamus and causes lowering of body temperature. तो ये हाइपोथैलेमस में हीट रेगुलेटिंग सेंटर जो होता है उसको भी डिप्रेस करता है, जिसके वजह से हमारा बॉडी का जो टेम्परेचर जो है ये लो होने लगता है, हमारी बॉडी ठंडी पड़ने लगती है। तो ये है सीएनएस डिप्रेसेंट एक्शन आपके मॉर्फिन के। इसके अलावा सीएनएस स्टिमुलेंट एक्शंस भी है। तो morphine stimulate chemoreceptor trigger zone in medulla oblongata. It also stimulate vagal medullary center causing slower pulse. तो आपका जो ये मॉर्फिन ड्रग है, ये कीमोरिसेप्टर ट्रिगर जोन जो है ये इसको स्टिमुलेट करता है। इसके अलावा ये स्टिमुलेट करता है आपके वेगल मेडुलरी सेंटर, जिसकी वजह से हमारा पल्स जो है ये स्लो होने लगता है। अब गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट पे क्या एक्शन है वो हम देखते हैं। तो morphine has spasmogenic action on smooth muscles of GI tract. तो जो स्मूथ मसल्स होती है आपकी जीआई ट्रैक्ट की, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट की, इस पे स्पाज्मोजेनिक इफेक्ट दिखाता है, जिसके वजह से contraction of sphincters which leads to decrease in peristaltic movement and stagnation of intestinal content. This leads to constipation. तो मॉर्फिन जो है स्पाज्मोजेनिक एक्शन दिखाता है, जिसके वजह से क्या होता है कि जो स्पिंक्चर्स होते हैं वो उनका कॉन्ट्रैक्शन जो है वो डिक्रीज होता है और सप्रेस होता है। सॉरी, हाँ, मॉर्फिन जो है ये स्पाज्मोजेनिक एक्शन दिखाता है आपके smooth muscles of GI tract पे, जिसके वजह से कॉन्ट्रैक्शन ऑफ स्पिंक्चर्स होता है और जिसके वजह से पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जो होती है आपके जीआई ट्रैक्ट की वो डिक्रीज होती है, और जिसके वजह से आपके इंटेस्टाइन में जितने भी फूड कंटेंट है वो वही के वही रुक जाते हैं, और वही के वही रुक जाने के वजह से वाटर का जो एब्जॉर्प्शन है, जो कंटेंट है, इंटेस्टिनल कंटेंट है, उसमें से जो वाटर है वो वाटर मोर अमाउंट में एब्जॉर्ब होता है, जिसके वजह से जो आपका फेकल कंटेंट है और जो फेकल मैटर है जो कि एक्सक्रीट होता है वो और ज़्यादा हार्ड होने लगता है, और जिसके वजह से आपको कॉन्स्टिपेशन होता है। This effect is of therapeutic value in the treatment of diarrhoea. तो ये जो इफेक्ट है मॉर्फिन का, स्पाज्मोजेनिक एक्शन जो है smooth muscles of GI tract पे, ये इफेक्टिव है for the treatment of diarrhoea. ठीक है, इसे यूज नहीं करते हैं for simple diarrhoea, but इसका थेरापेटिक वैल्यू है in the treatment of diarrhoea. Diarrhoea में क्या होता है, ultimately increase in peristaltic movement. Constipation में क्या होता है, डिक्रीज इन पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। तो डायरिया में क्या होता है, मोर वाटर लॉस होता है, मोर मिनरल लॉस होता है। तो ऐसे कंडीशंस में आप as a drug of choice करके मॉर्फिन को दे सकते हैं, बट दे मोस्टली देते नहीं है due to their side effects. अब अदर स्मूथ मसल्स पे क्या इफेक्ट है वो हम देख लेते हैं। Morphine increase the tone of the smooth muscle. जो हमारी स्मूथ मसल्स है इसका टोन इंक्रीज करता है, thus causes constriction of bronchial and bladder muscles. तो मॉर्फिन जो है ये हमारे स्मूथ मसल्स का टोन को इंक्रीज करता है, जिसके वजह से ब्रोंकियल कॉन्ट्रैक्शन होता है, as well as bladder muscles जो होते हैं, जो यूरिनरी ब्लैडर होते हैं, इसके मसल्स में भी कॉन्ट्रैक्शन होता है। It causes contraction of internal bladder sphincter. तो हमारा जो यूरिनरी ट्रैक्ट का यूरिनरी ब्लैडर जो होता है, जहाँ पे हमारा यूरिन स्टोर होता है, वहां के इंटरनल ब्लैडर स्फिंक्टर में कॉन्स्ट्रिक्शन आता है ड्यू टू मॉर्फिन। ठीक है, तो मॉर्फिन के वजह से इंटरनल ब्लैडर स्फिंक्टर जो होता है उसमें कॉन्ट्रैक्शन आता है, जिसके वजह से यूरिन रिटेशन का, रिटेंशन का इशू होता है। मीन्स हमें यूरिनेशन नहीं हो पाता है हमारे बॉडी में, और हमारे ब्लैडर में जो है यूरिन रिटेन होता है और अल्टीमेटली ब्लैडर पे प्रेशर बढ़ता है। मॉर्फिन कॉन्स्ट्रिक्ट द प्यूपिल। तो जो हमारे आंखों की जो पुतलियां है जिसे हम प्यूपिल बोलते हैं, उसे भी कॉन्ट्रैक्ट करने का काम जो है मॉर्फिन करता है, जिसे हम मायोसिस भी बोलते हैं। इसके अलावा इफेक्ट ऑन कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, तो क्या फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है आपके मॉर्फिन का ऑन कार्डियोवास्कुलर सिस्टम? तो morphine causes vasodilation and fall in blood pressure. तो मॉर्फिन क्या करता है, अल्टीमेटली वासोडाइलेशन करता है और जिसके वजह से ब्लड प्रेशर ड्रॉप होता है और फॉल होता है, ब्लड प्रेशर गिरने लगता है। This is due to central vasomotor depression. जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में हमारा जो डिप्रेसेंट एक्शन है मॉर्फिन का, उसके वजह से ये वासोडाइलेशन होता है और फॉल इन ब्लड प्रेशर होता है। ठीक है, वहां पे जो सेंट्रल वासोमोटर सेंटर हो, होगा उसका डिप्रेशन होता है और अल्टीमेटली जिसके वजह से vasodilation and decrease in blood pressure होता है। Peripherally in response to histamine as morphine causes liberation of histamine. तो दो वजह से आपका वासोडाइलेशन होता है, सेंट्रल वासोमोटर डिप्रेशन से होता है as well as peripherally histamine release होता है जो कि मॉर्फिन ही रिलीज करता है, और ये हिस्टामिन रिलीज होने के वजह से भी वासोडाइलेशन होता है और ultimately fall in blood pressure होता है। अब हम इसका फार्माकोकाइनेटिक्स देखते हैं। On oral administration the drug is absorb but its absorb is unpredictable. तो ओरल एडमिनिस्ट्रेट अगर हम करते हैं मॉर्फिन को तो एब्जॉर्ब तो हो जाएगा बट एब्जॉर्प्शन इसका अनप्रिडिक्टेबल है, डिपेंड करता है आपकी बॉडी का एडीएमई और फार्माकोकाइनेटिक्स कैसा है, मींस आपकी पचन क्रिया कैसी है, डाइजेशन कैसा है। डिफरेंट बॉडीज का डिफरेंट होता है, किसका फास्ट एब्जॉर्प्शन होता है, किसी का कम एब्जॉर्प्शन होता है, तो ये अनप्रिडिक्टेबल है। इसलिए ओरली अगर इसको एडमिनिस्टर करते हैं तो इसका एब्जॉर्प्शन आपका अनप्रिडिक्टेबल है। Absorption from subcutaneous site is even and quick. आपको सबसे पत, सब स्किन का जो सबसे नीचे का लेयर होता है सबकुटेनियस, वहां पे अगर हम इसको इंजेक्ट करते हैं मॉर्फिन को तो ये साइड से ये मॉर्फिन जो है इसका एब्जॉर्प्शन इवन होता है एज वेल एज क्विक होता है। It is administered by intramuscular route also, intramuscularly भी इसको देते हैं, बट अगर सबकुटेनियसली अगर इसको देते हैं तो इसका एब्जॉर्प्शन इवन होगा एज वेल एज क्विक भी होगा। It is metabolized by liver and excreted in urine. तो फाइनली मोर मॉर्फिन आपका अगर ब्लड में जाता है तो ब्लड में जाने के बाद अल्टीमेटली लीवर में जाके ये मेटाबोलाइज होता है और यूरिन में एक्सक्रीट होता है।
अब इसके एडवर्स इफेक्ट देखते हैं। एडवर्स इफेक्ट इंक्लूड्स कॉन्स्टिपेशन, जो कि हमने देखा था, नौशिया, वोमिटिंग, जी मचलना, वोमिटिंग, मियोसिस, मियोसिस भी हमने देखा था, constriction of pupil, then light headedness, a hypnotic action और यूफोरियाटिक एक्शन जो कि सीएनएस डिप्रेशन की वजह से होता है, तो ये भी इसका एक एडवर्स इफेक्ट है। डिजीनेस मीन्स आपका बैलेंस ना रहना, ये भी एक इसका इफेक्ट है, एंड स्वेटिंग, तो ये इसके एडवर्स इफेक्ट है मॉर्फिन के। टॉलरेंस एंड एडिक्शन, ये मेन चीज है। After repeated administration tolerance can be developed to the respiratory depressant action but not to the other action. तो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होता है due to medulla oblongata, action on medulla oblongata, morphine का एक्शन होता है आपका मेडुला ऑब्लंगाटा पे, जहां पे रेस्पिरेटरी सेंटर होता है। तो यहाँ पे तो वो टॉलरेट आ जाता है, बट अदर जो साइट है, अदर एक्शंस जो है वो टॉलरेट, वहां पे टॉलरेंस नहीं आता है, ठीक है। अब ये टॉलरेंस क्या चीज है, ये मैंने इससे पहले भी आपको समझाया है कि भाई कोई ड्रग हम एक डोज में समझो 500 mg ऑफ पैरासीटामोल हम रिपीटेड दे रहे हैं, दे रहे हैं, तो फर्स्ट टाइम आपका सर दर्द बराबर हो जाएगा, सेकंड टाइम बराबर हो जाएगा। एक टाइम पे आपकी बॉडी जो है वो 500 mg पैरासीटामोल को टॉलरेट नहीं कर पाएगी। तो हमें अगर हमारा सर दर्द बिठाना है तो हमें 600 mg या फिर 650 mg का जो टैबलेट आता है डोलो, आजकल वही चलता है, तो वो लेना पड़ेगा, जिसके वजह से हमारा सर दर्द बैठ सके या कोई अदर पेन बैठ सके। तो सेम ये इसमें भी होता है कि भाई हमारा रेस्पिरेटरी डिप्रेसेंट एक्शन जो है ये टॉलरेंस लेवल पे आ जाता है अगर हम रिपीटेड एडमिनिस्टर करते हैं कोई क्वांटिटी, समझ लीजिए 10 mg ऑफ मॉर्फिन हम ले रहे हैं, ले रहे हैं, ले रहे हैं, तो रेस्पिरेटरी डिप्रेसेंट एक्शन पे टॉलरेंस आ जाएगा, बट जो अदर एक्शन है, जो अदर इफेक्ट है, वहां पे टॉलरेंस नहीं आएगा, ठीक है। तो वहां पे टॉलरेंस नहीं आएगा तो अल्टीमेटली अदर एक्शंस हमें मिलने चाहिए, जैसा कि यूफोरियाटिक एक्शन मिलना चाहिए कि भाई हमको सब अच्छा अच्छा लगना चाहिए, हमको हिप्नोटिक एक्शन मिलना चाहिए। तो उसकी वजह से क्या है कि जो पेशेंट है वो ज़्यादा डोज एडमिनिस्टर्ड कर लेता है, ठीक है।
तो डॉक्टर उसे नहीं देता है, वो इलीगली कहीं से जमा करके समझ लो वो मॉर्फिन ले लेता है to get other action like euphoric action और हिप्नोटिक एक्शन। तो ऐसे टाइम पे ये ड्रग जो मॉर्फिन है ये खतरनाक हो जाता है, ठीक है। तो addiction is a major drawback of morphine therapy. Morphine therapy जब ज़रूरत है तब बहुत अच्छा है, बट अगर हम उसको रिपीटेड एडमिनिस्टर्ड करते हैं तो पेशेंट भी वो बोलता है कि भाई हमें और चाहिए, क्योंकि इसमें हमें यूफोरियाटिक एक्शन मिलता है, सीडेटिव हिप्नोटिक एक्शन मिलता है, सीडेटिव तो नहीं हिप्नोटिक एक्शन मिलता है, जिसके वजह से हमें बहुत सब दुनिया अच्छी लगने लगती है, बाहर क्या चल रहा है उससे हमें कुछ लेने देना नहीं है। तो ये मेन ड्रॉबैक है आपका कि ये ड्रग पेशेंट को भी एडिक्ट बना देता है। अगर पेशेंट को हम देते नहीं है तो वो दिखाता है विड्रॉल सिम्टम, ठीक है। अगर उसको रेगुलरली हम मॉर्फिन थेरेपी के बाद मॉर्फिन नहीं देते हैं तो विड्रॉल सिम्टम दिखाता है, जो कि सीवियर भी हो सकते हैं और इवन फैटल भी हो सकते हैं। And the symptom finally leads to cardiovascular collapse. तो ये जो सिम्टम्स होते हैं ये सीवियर भी होते हैं और इवन फैटल भी होते हैं, और फाइनली इसके वजह से कार्डियोवास्कुलर कोलैप्स भी हो सकता है, जिसके वजह से पेशेंट का डेथ भी हो सकता है। तो ये इसका मेजर ड्रॉबैक है एडिक्शन, ठीक है, एडिक्शन एंड डिपेंडेंस। तो इसी वजह से मॉर्फिन ज़रा संभाल के यूज़ करते हैं, या फिर जो भी मेरा वीडियो देख रहा है तो इसे संभाल के यूज़ करिए, मोस्टली इससे दूर ही रहिए। अब हम आते हैं एक्यूट मॉर्फिन पॉइजनिंग पे। अब ये एक्यूट मॉर्फिन पॉइजनिंग क्या है? It occurs from clinical overdoses और from suicidal intention. Acute morphine poisoning तभी होता है जब क्लिनिकली ओवरडोज हो जाए या फिर कोई उसे सुसाइडल इंटेंशन से ले। अब इसके कैरेक्टर क्या है? इसमें आता है रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, जैसा कि बोला था मेडुला ऑब्लंगाटा पे एक्ट करता है। Cold skin due to hypothalamus depression, ठीक है। देन पिन पॉइंट प्यूपिल जिसे मायोसिस बोलते हैं, तो ये कॉन्ट्रैक्शन ऑफ प्यूपिल भी करता है। उसके अलावा हाइपोटेंशन जो कि है इफेक्ट ऑन कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, और शॉक coma and death. ठीक है, तो ये जो है ये इसके कैरेक्टर है। अगर ओवरडोज हो जाए, इसको ट्रीटमेंट ना मिले तो फाइनली कोमा और डेथ हो सकता है। Death specially due to respiratory depression होता है। जैसा कि इससे पहले के लेक्चर में भी मैंने बताया है कि अगर आपका ड्रग मेडुला ऑब्लंगाटा में पहुंच जाता है और मेडुला ऑब्लंगाटा में ज़्यादा टाइम स्पेंड कर लिया तो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन आता है और अल्टीमेटली रेस्पिरे-, रेस्पिरेशन आपका स्टॉप हो जाता है और उसकी वजह से डेथ हो जाता है। अब ट्रीटमेंट क्या है? तो two major lines of treatment है are the administration of specific antagonist like naloxone and the gastric lavage. तो ये दो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है जिसमें हम स्पेसिफिक एंटागोनिस्ट देते हैं जो कि मॉर्फिन का इफेक्ट को कम करे, जिसमें नैलोक्सोन देते हैं और गैस्ट्रिक लेवेजेस देते हैं जो कि एक काइंड ऑफ फ्लूइड होता है। ठीक है, तो नैलोक्सोन कितना देंगे? 0.4 M G intravenous repeated every 2 to 3 minute till narcotic reversal is achieved. तो नैलोक्सोन हम कितना देते हैं? 0.4 M G in a solution form intravenously देते हैं। जैसा सलाइन सॉल्यूशन होता है वैसा ही 0.4 एम जी का सलाइन सॉल्यूशन रहेगा आपका नैलोक्सोन का, उसको सॉरी नैलोक्सोन को नहीं, सॉरी इसको हम, अ, इंजेक्शन फॉर्म में देंगे 0.4 M G 2 to 3 minute में, जब तक के आपका नारकोटिक रिवर्सल ना हो जाए, मॉर्फिन का इफेक्ट कम होना जाए, जो कि हमें चाहिए। ठीक है, तो 2 टू 3 मिनट में हम 0.4 एम जी इंट्रावेनसली देते जाएंगे नालोक्सोन को, जब तक के हमारा नारकोटिक रिवर्सल ना हो जाए, मॉर्फिन को वो कंप्लीटली वहां से निकाल के, रिसेप्टर से निकाल के खुद वहां पे बैठ ना जाए। ठीक है, तो जब तक नैलोक्सोन मॉर्फिन को रिप्लेस नहीं करेगा तब तक के ये जो जितने भी इफेक्ट मैंने इसके पहले बताया है, जैसा रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, कोल्ड स्किन हो गया, पिन पॉइंट प्यूपिल, ये रिवर्स नहीं होंगे। तो ये रिवर्स करने के लिए हमें एंटागोनिस्ट देना है जो कि है नैलोक्सोन, जो कि कम्पीट करेगा मॉर्फिन के साथ, और नैलोक्सोन क्या करेगा, रिसेप्टर साइट पे बैठ जाएगा, जिसके वजह से मॉर्फिन वो साइट को छोड़ देगा और अल्टीमेटली वो एक्सक्रीटरी सिस्टम में चला जाएगा via liver and then through urine, और पेशेंट रिकवर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद आते हैं हम गैस्ट्रिक लैवेजेस पे। ये गैस्ट्रिक लैवेजेस फ्लूइड होता है, is useful to wash out the ingested drug and even when injected as it may be excreted in stomach. तो गैस्ट्रिक लैवेज जो होता है ये जो है ये यूजफुल होता है, जो कि हमने ड्रग को इंजेक्ट किया हुआ है उसे एक्सक्रीट करने के लिए। तो ये वाया स्टमक एक्सक्रीट होता है और स्टमक से फिर वाया जीआई ट्रैक्ट से आपका मॉर्फिन को निकालता है। तो ये दो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है, एक तो नैलोक्सोन यूज करिए या फिर गैस्ट्रिक लैवेज को आप यूज कर सकते हैं। तो ये दो है जो कि आपके बॉडी कैविटी को वॉश करने का काम करता है आपका गैस्ट्रिक लैवेज, और अल्टीमेटली जो इंजेस्टेड ड्रग है उसको वॉश आउट करने का काम करता है। The supportive treatment include maintenance of respiration by artificial means. हमने देखा था पल्मोनरी वेंटिलेशन लगता है तो पल्मोनरी वेंटिलेशन देते हैं पेशेंट को, जिसके वजह से आपका पेशेंट को ऑक्सीजन मिलता रहे। उसके अलावा administration of intravenous fluid like 5% of dextrose and maintenance of adequate urine output. तो ये सपोर्टिव ट्रीटमेंट है जिसकी वजह से हमारा मॉर्फिन निकल सके। तो मॉर्फिन का जो इफेक्ट है, जैसा कि हमने देखा था, इंटरनल ब्लैडर स्फिंक्टर को कॉन्ट्रैक्ट करने का काम मॉर्फिन करता है, जिसके वजह से यूरिन रिटेंशन होता है। तो इसको जो पेशेंट है, एक्यूट मॉर्फिन पॉइजनिंग का पेशेंट है, उसका यूरिन आउटपुट जो है वो हमें बढ़ाना पड़ता है, जिसके वजह से यूरिन प्रॉपर हो और मोर अमाउंट ऑफ आपका मॉर्फिन वहां से निकल सके।
अब थेरापेटिक यूजेस देखते हैं मॉर्फिन के। It is use for relief of all type of pain. It is the most powerful analgesic agent for visceral pain. तो ये ऑल टाइप ऑफ पेन को रिलीफ देने का काम करता है, ये इसका यूज है। और अगर विसरल पेन है, विसरल ऑर्गन्स में पेन है, जैसा कि मैंने बोला लीवर हो गया और कोई दूसरा जो विसरल ऑर्गन्स है जो विसरल कैविटी में है, उनमें अगर पेन है तो उसको भी कम करने का काम आपका मॉर्फिन करता है। It is employed as a pre anaesthetic medication. तो इसके पहले हमने एनेस्थेसिया, जनरल एनेस्थेसिया देखा था। जनरल एनेस्थेसिया में as a pre anaesthetic medication use करते हैं to cool down the patient, कि भाई ये पेशेंट जो है, जो एंजाइटी में है, जो डिप्रेशन में है, उसको थोड़ा सा शांत करने के लिए as a pre anaesthetic medication करके यूज करते हैं। इसके अलावा it is useful up to some extent to induce sleep, hence can be use as a sedative. तो इसको ये तो हिप्नोटिक ड्रग है, बट इसको एज अ सीडेटिव करके भी आप यूज कर सकते हैं because it induce sleep. Morphine is valuable drug in acute left ventricular failure. तो जो एक्यूट लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेल्यूर है उसके लिए मॉर्फिन जो है ये ड्रग यूज कर सकते हैं। अब ये लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेल्यूर क्या है, तो हमारे हार्ट में आपको फोर चेम्बर पता है, वेंट्रिकल्स पता है, एओर्टा पता, आर्टेरियल आर्टेरियल पता है। तो ये वेंट्रिकुलर फेल्यूर जो है, ये वेंट्रिकुलर फेल्यूर जो लेफ्ट साइड का है उसको हेल्प करने के लिए ये वैल्यूएबल ड्रग है, उसका कॉन्ट्रैक्शन बढ़ाने का काम ये करता है morphine. Sometime tincture of opium is also use to achieve symptomatic relief from severe diarrhoea. तो सीवियर डायरिया के लिए इसका टिंचर भी यूज करते हैं, जिसके वजह से आपको डायरिया में, सीवियर डायरिया में आराम मिल सके।
अब हम आते हैं नेक्स्ट नेचुरल ओरिजिन का ड्रग जिसका नाम है कोडिन। ये भी अल्कलॉइड्स है। Codeine is methyl morphine, it decomposes, decomposes into methane and morphine. तो अगर ये कोडिन जो है ये भी मॉर्फिन है बट मिथाइल मॉर्फिन है, इसको मिथाइल ग्रुप अटैच है और जब इसको डिकम्पोज करेंगे तो इससे हमें मीथेन और मॉर्फिन मिलेगा। Its pharmacological actions are similar to that of morphine. तो मॉर्फिन के जैसे ही सिमिलर फार्माकोलॉजिकल एक्शन है। ये सी एन एस डिप्रेसेंट भी है, स्टिमुलेंट भी है, उसके अलावा सी वी एस पे भी इफेक्ट है, अदर स्मूथ मसल्स में भी इफेक्ट है। तो सेम मॉर्फिन जैसा ही है बट उतना पोटेंट नहीं है। But its potency and addiction liability is less than morphine. तो इसकी पोटेंसी हो गया, इसके अलावा इसका जो एडिक्शन लायबिलिटी जो कि मॉर्फिन में है वो इसमें नहीं है या फिर लेस अमाउंट में है। It is less constipating than morphine. तो मॉर्फिन कॉन्स्टिपेशन प्रोड्यूस करता है बट हमारा कोडिन जो है ये लेस कॉन्स्टिपेटिंग है, यानी किसी को कॉन्स्टिपेशन करेगा भी तो भी इतना सीवियर कॉन्स्टिपेशन नहीं करता है जितना मॉर्फिन करता है। अब ये कॉन्स्टिपेशन क्यों होता है, हमने देखा है कि भाई जीआई ट्रैक्ट के जो मसल्स है, मसल्स का जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है इसको ये एबॉलिश करता है और डिक्रीज करता है मॉर्फिन। तो वही चीज कोडिन उतना पोटेंटली नहीं कर पाता, इसलिए वो लेस कॉन्स्टिपेटिंग है। It is not powerful depressant like morphine. Morphine जितना डिप्रेसेंट है उतना पावरफुल कोडिन डिप्रेसेंट नहीं है। It depresses cough centre, hence useful in the treatment of dry cough. तो ये ड्राई कफ के लिए यूज होता है because it depresses cough centre. Cough centre जो कि मेडुला ऑब्लंगाटा में होता है, तो यहाँ पे ये एक्ट होता है, इसलिए इसको ड्राई कफ में यूज करते हैं। कोडिन को मोस्टली यूज करते हैं इन सायरप। बेनाड्रिल जो है, बेनाड्रिल सायरप में कोडिन मोस्टली यूज होता है। It has synergistic effect with non-narcotic analgesic like aspirin, hence it is found in compound analgesic tablet. तो कोडीन जो है अगर हम नॉन नारकोटिक एनाल्जेसिक ड्रग के साथ देते हैं, लाइक एस्प्रिन हो गया और कोई पैरासीटामोल हो गया, ये जो सब N S I, N S A I Ds में आते हैं, non steroidal anti inflammatory drugs में जो आते हैं, अगर इसके साथ अगर हमने कोडीन को दे दिया तो ये सिनर्जिस्टिक इफेक्ट दिखाते हैं, सिनर्जिस्टिक एनाल्जेसिक इफेक्ट दिखाते हैं। मीन्स जो सिंगल ड्रग काम करना चाहिए उसको जितना ज़्यादा क्वांटिटी लगता है वो कम लगता है अगर हम कॉम्बिनेशन में उसको यूज़ करें नॉन नारकोटिक एनाल्जेसिक के साथ। तो कोडीन को अगर हम एस्प्रिन के साथ यूज करते हैं तो हमें मोर इफेक्ट मिलता है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट मिलता है। इसलिए कंपाउंड एनाल्जेसिक टैबलेट्स में कोडीन को यूज करते हैं with non steroidal analgesic drug like aspirin. The major advantage of codeine it is that it can be given orally. तो मेजर एडवांटेज है कोडीन का कि भाई इसको हम ओरली कंज्यूम कर सकते हैं। लाइक मॉर्फिन जो है, मॉर्फिन को हम ओरली कंज्यूम नहीं कर सकते due to absorption disadvantage. Absorption का जो डिसएडवांटेज है मॉर्फिन का, किसी में ज़्यादा होता है, किसी में कम होता है, अनइवननेस होता है एब्जॉर्प्शन, जो कि कोडीन में नहीं होता। कोडीन को आप ओरली दे सकते हैं, कोडीन एब्जॉर्ब होता है, प्रॉपरली एब्जॉर्ब होता है और प्रॉपरली उसके आपको इफेक्ट भी मिलते हैं। अब थेरापेटिक यूज देख लेते हैं। Codeine mainly used as a antitussive, जैसा कि ड्राई कफ में उसको यूज करते हैं, एज अ माइल्ड एनाल्जेसिक भी उसको यूज करते हैं और as an anti diarrhoeal drug भी यूज करते हैं। तो ये कॉन्स्टिपेशन क्रिएट करता है, बट उतना भी ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन क्रिएट नहीं करता है, बट आप इसको यूज कर सकते हैं as a anti diarrhoeal drug. अब हम आते हैं semi synthetic derivative of opium alkaloids. ये सेकंड कैटेगरी है, इसमें मोस्ट डेंजरस ड्रग आता है हीरोइन, जिसे हम डायमॉर्फिन हाइड्रोक्लोराइड भी बोलते हैं। तो heroin is semi synthetic derivative of morphine in which both the hydroxyl group have been acetylated. तो अब ये थोड़ा मेडिसिनल केमिस्ट्री का पार्ट हो गया है, अब हम ये हमारे वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे। बट हीरोइन जो होता है ये सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव होता है, मीन्स जो मेन मॉलिक्यूल होता है वो मॉर्फिन ही होता है, उसमें दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स होते हैं। अब ये आप एक बार नेट पे जाके भी सर्च कर सकते हैं। तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप को क्या होता है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स का जो एच होता है, OH हाइड्रोक्सिल ग्रुप में जो होता है, जो H है वो यहाँ पे CH3 आ जाता है। तो दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप पे दो CH3 group आ जाते हैं, जिसके वजह से ये हीरोइन बन जाता है। और ये हीरोइन जो है ये बहुत ज़्यादा पोटेंट होता है और बहुत ज़्यादा एडिक्टिव होता है, वो हम आगे देखते हैं। It causes same analgesia and respiratory depression like morphine but less nausea, vomiting, constipation and sedation. तो ये जो ड्रग है, ये हीरोइन जो ड्रग है, ये सेम एनाल्जेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, सेम रेस्पिरेटरी डिप्रेशन प्रोड्यूस करता है जैसा कि मॉर्फिन प्रोड्यूस करता है। बट एक एडवांटेज इसका ये है कि इसमें नौशिया नहीं होता है, वोमिटिंग नहीं होता है, कॉन्स्टिपेशन वाला साइड इफेक्ट नहीं होता है, एज वेल एज सीडेशन भी नहीं होता है। The analgesic action of diamorphine और heroin is more rapid than morphine but last for two to three hours only. तो ये जो है डायमॉर्फिन जो है इसका एक्शन जो है एनाल्जेसिक एक्शन ये बहुत ज़्यादा रैपिड है देन मॉर्फिन, मॉर्फिन से ज़्यादा रैपिड है, बट ये दो से तीन आवर्स के लिए होता है और इसका रिपीटेडली यूज करना पड़ता है as compare to morphine. Morphine का भी एनाल्जेसिक एक्शन अच्छा है बट वो लॉन्गर टाइम के लिए है। बट हीरोइन को अगर हम उससे कंपेयर करते हैं तो ये सिर्फ दो से तीन आवर तक रहता है, इसके बाद आपको फिर से पेन होने लगता है, आपको फिर से आपको ड्रग लेना पड़ता है। Diamorphine is very prone to cause dependence and its use is illegal in many countries. तो डायमॉर्फिन जो है ये बहुत ज़्यादा प्रोन है डिपेंडेंस प्रोड्यूस करने के लिए और एडिक्शन प्रोड्यूस करने के लिए। अगर कोई हीरोइन लेता है तो वो हीरोइन के बिना जी नहीं सकता और डायमार्फिन हाइड्रोक्लोराइड के बिना जी नहीं सकता, वो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाता है, वो कुछ भी करने को तैयार हो जाता है, इसलिए ये इलीगल है in many countries to sell. ठीक है, तो इसका सेल जो है ये इलीगल है इन मोस्ट कंट्रीज। ठीक है, अब हम आते हैं synthetic derivative of opium alkaloid, जो कि मॉर्फिन से नहीं बने हुए हैं। तो उसमें आता है पिथिडिन, जिसे मिपिरिडिन भी बोलते हैं। It is a synthetic drug unrelated to morphine. जैसा कि मैंने बोला था ये सिंथेटिक ड्रग है, इससे का मॉर्फिन से कुछ लेना देना नहीं है। इसके पहले जो हीरोइन देखा था उसका मॉर्फिन से लेना देना था। It has spasmolytic property with atropine like properties. ठीक है, तो ये जो है बाकी जो थे स्पाज्मोजेनिक प्रॉपर्टी थे, मॉर्फिन और आपका हीरोइन हो गया, ये स्पाज्मोजेनिक क्वालिटीज थी उसमें, ये स्पाज्मोलाइटिक प्रॉपर्टीज है विथ एट्रोपिन लाइक प्रॉपर्टी। जो एट्रोपिन की प्रॉपर्टीज है वो इसमें है और इसके अलावा स्पाज्मोलाइटिक प्रॉपर्टी है। Well absorbed orally because of irritant nature, not administered subcutaneously. ये एब्जॉर्ब इजीली हो जाता है बट ये इरिटेंट इन नेचर है, इसलिए इसको सबकुटेनियसली नहीं देते। मीन्स आपके स्किन की जो सबसे नीचे की लेयर है वहां पे इसको एडमिनिस्टर्ड नहीं करते क्योंकि ये इरिटेंट इन नेचर है। अब इसके थेरापेटिक यूज देखते हैं। In the treatment of renal, biliary and intestinal colic. Intestinal colic हो, बाइलरी कोलिक और रीनल कोलिक, इसमें इसका यूज होता है। उसके बाद in the treatment of pain and coronary thrombosis. Thrombosis जो होता है इसमें इसका यूज होता है, एज वेल एज पेन में इसका यूज होता है। जो कोरोनरी थ्रोम्बोसिस होता है इसमें इसको यूज करते हैं एज ए एनाल्जेसिक, और पेन में इसको यूज करते हैं। To relieve labour pain, labour pain को कम करने के लिए भी इसका यूज होता है। अब इसके साइड इफेक्ट देखते हैं। साइड इफेक्ट में पहले आता है स्वेटिंग, पसीना आना, नौशिया मीन्स आपको जी मचलना, थर्स्ट, ये माउथ ड्राइनेस करता है, इसलिए इसका यूज आप अगर याद होगा जनरल एनेस्थेटिक में डाई इथाइल ईथर के ट्रीटमेंट में और ईथर के ट्रीटमेंट में इसको यूज़ करते हैं। इसके अलावा डिजीनेस हो गया, मीन्स आपका बैलेंस नहीं रहता, ड्राइनेस ऑफ माउथ हो गया, आपका माउथ जो है वो ड्राई होने लगता है, और tolerance and dependence can develop. तो पिथिडिन का ट्रीटमेंट अगर ले रहे हैं तो इसमें टॉलरेंस भी डेवलप होता है, और टॉलरेंस डेवलप हो गया तो अल्टीमेटली डिपेंडेंस आता ही है कि भाई मुझे समझिए 100 एम जी से फ़र्क नहीं पड़ रहा, ऐसा अभी तक के 100 एम जी से मुझे आराम पड़ रहा था बट अभी नहीं पड़ रहा है, तो डोज बढ़ा दो तो 100 का 150 एम जी हो जाएगा। तो अल्टीमेटली अगर आपको पिथिडीन सूट हो गया तो इसमें टॉलरेंस भी डेवलप होता है, और टॉलरेंस डेवलप हो गया तो उससे आपका डिपेंडेंस भी डेवलप हो सकता है। अब आते हैं हम synthetic derivative of opium alkaloid का सेकंड जो है बेंजोमॉर्फेंस पे। तो बेंजोमॉर्फेंस में द बेस्ट नोन मेंबर जो है बेंजोमॉर्फेन का वो है phenazocine, which though more potent than morphine exhibit no outstanding difference. तो ये जो ड्रग है फिनाजोसिन ये पोटेंट है बट मॉर्फिन जो है मॉर्फिन से कोई डिफरेंट नहीं है। जो साइड इफेक्ट मॉर्फिन में थे, जो इफेक्ट मॉर्फिन में थे वो फिनाजोसिन में भी है, कोई कम ज़्यादा इसमें फर्क नहीं है। इससे भी एडिक्शन होता है, इससे भी डिपेंडेंस बढ़ता है। A more recently developed product in the narcotic and, uh, is the narcotic antagonist, वो है पेंटाजोसिन। ठीक है, ऊपर का फिनाजोसिन है रेड, रेड में, ये ग्रीन में जो है ये पेंटाजोसिन है। ये पेंटाजोसिन क्या है? Narcotic antagonist. अगर हम इसको कंज्यूम करते हैं तो ये एक्ट करता है as a narcotic antagonist. This can gives analgesic effect comparable to morphine. Morphine के कंपेयर में ये अच्छा एनाल्जेसिक इफेक्ट देता है और ये भी रेस्पिरेटरी डिप्रेशन प्रोड्यूस करता है। The evidence at the present time is that pentazocine does not produce dependence, which if true make it a very important new drug. तो पेंटाजोसिन जो है इसका मेन एडवांटेज ये है कि ये डिपेंडेंस प्रोड्यूस नहीं करता, बाकी सब चीजें करता है जो कि मॉर्फिन करता है, बट उससे अच्छी करता है, उतना टॉक्सिक नहीं है जितना मॉर्फिन टॉक्सिक है, बट उससे भी बड़ा एडवांटेज ये है कि वो डिपेंडेंस प्रोड्यूस नहीं करता। अगर हम पेंटाजोसिन को यूज करते हैं एज अ नार्कोटिक एनाल्जेसिक तो वो डिपेंडेंस प्रोड्यूस नहीं करता, पेशेंट उसका डिमांड नहीं करता। और अगर ये ट्रू है तो ये एक नया ड्रग है और नया लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है फॉर द पेशेंट। तो यहाँ पे हमारा Narcotic analgesic chapter खत्म होता है। आपको अगर वीडियो पसंद आया हो देन लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, और बेल को क्लिक करना मत भूलिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल सके मेरे नेक्स्ट वीडियो का। Thank you for watching. Good night.